एक साल पहले कावण यात्रा के दौरान हुए विवात के बाद अपने पापा विधायक पप्पु भरतौल को अपना आदर्स बताने वाले शाक्षी मिश्रा अभी की टाइग्रेस हो गई हैं पापा के माफी देने के बाद इंस्टाग्राम अकाउंट पर शाक्षी ने अपने पती के साथ डीपी लगाई है उन्होंने खुद को अभी की टाइग्रेस बताया है शाक्षी ने इंस्टाग्राम पर अपना यह नया अकाउंट सीनू अभी के नाम से बनाया है शाक्षी ने खुद को अभी की टाइग्रस लिखा है फेस्बुक पर अपने खुद को मनमर्जी कुईन और पप्पो भरतौल की बेटी लिखा है सीनु मिस्रा के नाम से बनाये गए फेस्बुक पेज पर वह अभी वी परिवार के साथ पुरानी फोटो पोस्ट कर रही है मंगलवार को साक अजितेश ने विधायक के परिवार के लोगों की इस बात को गलट ठहराया कि उन्हें इस लव स्टोरी के बारे में जानकरी नहीं थी उन्होंने कहा कि वह इसका जवाब तो आमने सामने बैठ कर ही देना चाहेंगे अगर उन्हें साक्षी और मेरी लव स्टोरी के बारे मे जानकारी नहीं थी तो उन्होंने साक्षी पर इतनी बंदिशे क्यों लगाई। अजितेश का दावा है कि विधायक और उनके परिवारी जन पहले से ही सब जानते थे। अपनी और साक्षी की उम्र को लेकर उठ रहे सवालों पर अजितेश ने कहा कि दोनों की उम्र के बीच 5-6 साल का अंतर है। आपको पता दे कि भीतरी विधायक पप्पु भरतौल की बेटी साक्षी 3 जुलाई को घर छोड़ कर चली गई थी। उन्होंने अनुसूचित जाती के अजितेश से शादी कर ली। 10 जुलाई को साक्षी ने वीडियो के जरिये जान को खत्रा होने की बात कही। 11 जुलाई को साक्षी ने दूसरा वीडियो वायरल किया। इसमें उन्होंने पापा विधायक, राजेस मिश्रा, भाई विक्की बरतौल और विधायक के करीबी। राजीव राणा ने अपनी जान को खत्रा बताया। वीडियो वायरल होने के बाद मामले ने प्रेम विभा करने के मामले से जुड़ा। आपती जनक पोस्ट शोशल मेडिया पर वायरल करने को लेकर भड़का। पुलिस ने पोस्ट वायरल करने वाले यूवक समेथ उद्रव में शामिल 16 लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया है। तनाव को देखते हुए गाउं मे पुलिस बल तैनात किया गया है। खबरों के लिए बने रहें। ददस्तक 24 के साथ। नमस्कार।